Mushroom आपको खाना पसंद है और आपको नहीं समझ में आ रहा कैसे बनाना है तो ये नई और बिल्कुल यूनिक रेसिपी ट्राई करें, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। साथ में है मसाला पराठा जो कि इस रेसिपी को और भी ज़्यादा मज़ेदार बनाएगा। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने दो पैकेट मतलब 400 ग्राम मशरूम लिए हैं और उनको धो करके साफ़ कर लिया है। तो जो थोड़े बड़े साइज़ के हैं उनको अलग कर लिया है और दो बराबर हिस्सों में डिवाइड कर लिया है, यानी कि 200 ग्राम बड़े हो गए और 200 ग्राम छोटे। थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है वेट में। तो बड़े वालों में हम कट लगा लेंगे कुछ इस तरह से प्लस बनाते हुए, जिससे मसाला अंदर तक जाए इसमें, और एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। तो अगर आप मशरूम के शौकीन हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा मसाला डालेंगे। जो बड़े वाले हैं वो मैंने लिए हैं एक बॉल में, और जो छोटे वाले मशरूम अलग किए थे उसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, इसलिए अभी साइड में रखते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, दो चुटकी करीब, थोड़ा सा ही मिर्च है और एक चौथाई चम्मच नमक। इन सभी मसालों को मिला देंगे अच्छी तरह से। तो इसी बीच आप वीडियो किस देश किस सिटी से देख रहे हैं मुझे बता देंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी और साथ ही मैं आपको thanks भी बोल पाऊँगी। तो अब जो छोटे वाले मशरूम थे मैं एक चॉपर में डाल रही हूँ और इनको हम ऐसे चॉप कर लेंगे बारीक बारीक से। तो आप चॉपर की मदद से या फिर नाइफ़ की मदद से भी इसको बारीक कर सकते हैं। आइडिया ये है कि हमें इसका मिन्स बनाना है। तो ये जो रेसिपी मैं बनाने जा रही हूँ ये एक मटन रेसिपी से इंस्पायर है, जो कि होती है मटन rara, और मैंने बनाया है मशरूम rara. बहुत ही कमाल की रेसिपी बन करके तैयार हुई। तो अब क्या करेंगे, जो हमने मसाला लगा के मशरूम रखे हैं इनको फ्राई कर लेंगे। तो अभी मशरूम डालने के बाद इनको अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड कर देंगे और मीडियम लो फ्लेम पर इसको दो मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे, जिससे एक अच्छी सी क्रिस्प लेयर आ जाए और एक साइड से मशरूम अच्छे से फ्राई हो जाए। तो इसी तरह से हमें दो दो मिनट दोनों साइड से फ्राई करना है, जिससे होगा ये कि जो हमने कट लगाया है ना तो ये थोड़े से खुल जाएंगे और ये जब ओपन होंगे, ये देख रहे हैं अब आप थोड़े से ओपन हुए हैं और ये ओपन होंगे तब इसमें मसाला अंदर तक जाएगा और ये बहुत ही tasty बन करके तैयार होंगे। तो अब पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो अभी यहाँ पर ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं, तो अब मैं इनको निकाल लेती हूँ। और अब इसी बचे हुए तेल में हम डाल देंगे ये जो मशरूम का कीमा हमने बना करके तैयार किया है, तो मशरूम मिन्स। तो अब इसको अच्छे से मिला देंगे और अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़े से खड़े मसाले, जिसमें कि है एक टुकड़ा दालचीनी का, एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च, एक हरी मिर्च और दो छोटी इलायची। साथ में दो छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो फिर आप सिर्फ अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और नमक टेस्ट के हिसाब से।
अब इन सभी मसालों को और साथ में ये मशरूम के कीमे को यानी कि मशरूम मिन्स को हम भून लेंगे। बहुत ही आसान और ज़बरदस्त सी रेसिपी है, बिल्कुल मैंने मतलब एक्सपेरिमेंटल रेसिपी है जो बहुत ही ज़बरदस्त बन करके तैयार हुई। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, मैं इसको रिकमेंड करती हूँ आपको। और एक कप टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। टमाटर के साथ भी इसको पकाएंगे, तीन से चार मिनट तक पका लेंगे, जिससे टमाटर अच्छे से पक जाएं। और जैसे ही ऑयल सेपरेट हो, ये देखिए अब होने लगा है। अब इसमें हम डाल देंगे ये फ्राइड मशरूम। थोड़ा सा गरम मसाला ऊपर से डालेंगे। इसको मिक्स करेंगे, इसमें ऊपर से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम थोड़ा सा इसको भुना भुना सा ही रखेंगे। मशरूम के साथ भी मिला देंगे और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। मिक्स करिए और अब इसको ढक करके पकाएंगे आठ से दस मिनट धीमी आंच पर। तो जब तक ये पक रहा है, चलिए अपना मस पराठा तैयार कर लेते हैं इसके साथ के लिए। तो ये गेहूं के आटे की लोई है, इसको हम बेल करके बड़ा करेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके। अब ये बेलकर बड़ा हो गया है तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा घी, आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद थोड़ी कलौंजी डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च कुटी हुई, हरा धनिया, थोड़ा सा नमक भी छिड़क दिया है मैंने साथ में। इसको मिक्स करेंगे, मतलब अच्छी तरह से फैला देंगे और बीच में से ऐसे होल बनाएंगे और इसी तरह से होल बनाते हुए इसको मोड़ते जाएंगे इसको ऊपर की तरफ। तो जब आप मोड़ेंगे इस तरह से, इसमें बहुत बढ़िया लच्छे वाला पराठा बनकर के तैयार होगा, लच्छा मसाला पराठा। तो बस इसी तरह से रोल करते जाएं, रोल करते जाएं और बिल्कुल लास्ट तक पहुंच जाना है झटपट और बहुत मज़ेदार। ये देखें इस तरह से पूरा ये रोल हो गया है और पूरी तरह से पैक है। बीच में से एक कट लगाएंगे और एक एंड से इसको इस तरह से घुमाते हुए ऐसे मोड़ देंगे। अब दूसरे एंड से भी इसको घुमाते हुए लाएंगे। अब एक के ऊपर एक रख करके इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे, सूखा आटा डालेंगे, हाथों से दबाते हुए इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और बेल करके बड़ा करेंगे।
यहाँ पर पराठा बिलकर तैयार हो गया है। और अब ये तवा मैंने रख दिया था गर्म होने को, तो तवा चेक करने के लिए थोड़ा सा आटा लगा करके देखें और जैसे ही ब्राउन हो जाए इसका मतलब तवा गर्म है। उस पर डालेंगे, एक मिनट सेकने के बाद पलट देंगे और दूसरे साइड भी सेकेंगे जब तक कि आपको गोल्डन ब्राउन चित्तियाँ ना मिलने लगे। अब बस इसको पलट करके भी सेक लेंगे और घी या तेल लगा करके आप इसको अच्छा कुरकुरा होने तक सेकें। तो ये मसाला लच्छा पराठा तैयार है हमारा। और उधर पे मशरूम रारा जो कि ऑलमोस्ट अब पक ही गया होगा, तो पराठे के बाद चलिए उसको देखते हैं। ये बहुत ही यम्मी पराठा, इसको आप चाय के साथ भी खाएंगे तो भी बहुत बढ़िया लगेगा। तो मशरूम भी हो गया है यहाँ पर, गैस को मैंने बंद कर दिया। अब बहुत ही बढ़िया कलर आया है, ऊपर से हरा धनिया डाल दिया और इसको मिक्स कर देंगे। ये मशरूम रारा तो ये मैंने बिना प्याज के बनाया है और थोड़ा सा लहसुन डाला था जो आप हटा सकते हैं। तो ये एक तरह से बिना प्याज लहसुन की भी रेसिपी हो जाएगी, जो आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। मेरे वो फ्रेंड्स जो कि प्याज लहसुन भी नहीं खाते और रिक्वेस्ट करते हैं प्याज लहसुन के बिना वाली रेसिपीज़, तो ये रेसिपी आप ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगी। और ये कॉम्बो भी बहुत ज़बरदस्त है, सबने बहुत एंजॉय किया, तो उम्मीद करती हूँ आपको भी पसंद आएगा। मशरूम रारा और मसाला पराठा का कॉम्बो एक बार ज़रूर बनाएं। और बस देखते रहिए Samad's Kitchen ऐसी मज़ेदार और बहुत आसान रेसिपीज़ के लिए। Thank you so much.